अनन्त आकाश उसमें अन्गिनत सितारे उन्में से एक साधारन सा सितारा सूर्य जिसके इर्द गिर्द घूमते ग्यारा क्रह उन्में से एक छोटा सा ग्रह पृत्वी जिस पर पैदा हुआ मानव पृत्वी पर ये एसवी संद दो हजार एक सो तेईस का साल है और विश्व सरकार की राजधानी है दिल्ली मंगल उडान के लिए अंत्रिक्स यान तयार उडान कार्यवाई शुरू उडान कार्यवाई जारी जंत्र परिक्षा शुरू सभी जंत्र सही सलामत केबन में दबाव बराबर इंदन का बहाव बराबर आयन एक्सकेंज का दर बराबर M2, काउंड़ून के लिए तयार? तयार काउंड़ून शुरू तयार कर दो तयार मंगल की आतरा शुब हो माया तयांक यू पबाब फिक्र ना कीजिये सर, सब ठीक हो जाएगा पहली बार मेरी बेडी इतनी दूर जा रही है काम चुना भी कितना कतर लाग है ये क्या हो रहा है अरे ये उलका तो अपना रास्ता बदल रही है लगता है यान की तरफ मुड़ रही है लगता है एम टू से टकराएगी तिस वी से एम टू संदेश, एम टू, एम टू संपक रो एम टू, एम टू प्लीज, प्लीज बाया एम टू से संपर टूट गया है सर, कोई सिगनल नहीं मिल रहा तुम को से चारी रखो और तुम मंगल चावनी से संपर करो एब बगवान तुम जाके कि वो यान को खिना नुटान गुआ है मैं यान संपर करो प्रित्वी से मंगल चावनी को संदेश, मंगल चावनी संपर करो ये मंगल चावनी है बिफ्री M2 से हमारा संपर कुट गया है, शायद कोई अकस्मत हुआ है लगता है M2 से कोई उल्का टकराई है हमें एक्सिंग की ख़वर है सर क्या वो तुमारी संपर कमे है नो सर, M2 से हमारा भी संपर कुट गया है लगता है यान को काफी नुक्सान पहुंचाए सर पोशिच जादे रखो, इमर्जिंसी लानने की तैयारी करो रोजर सर, हम पूरी साधानी बरत रहें सर M2 से प्रिस्पी को संदेश M2 से प्रिस्पी को संदेश संपर्च दरूरी संपर्च दरूरी संपर्च दरूरी संपर्च जूटके हैं मिशन यंतर पर लोडिंग पैनल को काफी नुक्सान पहुंचा है पाइलट पाइलट बुरी तरह जखमी है वो बेहोश है यान तो आपी को संभालना पड़ेगा कर पाओगी ऐसे हालत में पहले कभी किया नहीं है लेकिन देखींगे जान मंगल कक्ष में आ गया है सर लेकिन लगता है हालत बहुत कम्हीर कितना नुक्सान हुआ है पता लगा हम पुरी कोशिश कर रहे हैं सर लेकिन मेरे खयाल से लैंडिंग उपकरणों को काफी नुक्सान पहुंचा है उसे कुछ नहीं होना चाहिए याद रहे कमांडर सुल्टन वो तुमारे शेत्र में है उसकी सुरक्षा की सारी जिमेंदारी तुमारी है कर रहे है पुक्षा अधिए झाल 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 जाल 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 वीशार तुम्हाज लाँ एंतू, क्लिए अटू तुम्हारे अधारी झाल पाफू और जाचेदे अरे यहां हम सब और तुम्हारे पिता डॉक्टर रे काफी परेशान थे अगर पापा का बस चलता तो मुझे इस मिशन पर कभी आने ही नहीं दे समद सकता हूं कोई भी बाप अपनी खुबसूरत बेटी को अपने से इतनी दूर भेजने को कैसे तयार हो सकता है और फिर आयो जेल का जेलर बनना कोई आसान काम तो नहीं आसान काम तो कोई भी कर सकता है सर यह राइट माया तुम्हारे पिता मेरे गुरू थे उनसे तुम्हारे ख़ब मिलती रहती थी लेकिन यकीन नहीं होता तुम इतनी बड़ी हो गई हूँ आपके बारे बेभी पापा से बहुत कुछ सुना है सर वेले वेल, मीट माय सान यह है सूरिया, तुमसे मिलने के लिए बेताब है जिंदाबाद जिंदाबाद दूरिया, तुम्हारे लिए एक तौफा लेकर आई हूँ मेरे लिए, क्या है? पहले आखे बंद करो और दाहिना हाथ आगे करो वाव, इतना फैंसी दस्ताना परित्वी पे नया फैशन है क्या? यह दस्ताना ही नहीं, बलके यह सूपर कंप्यूटर भी है और जानती हूँ इसका नाम क्या है? पाशा पाशा? मेरे मालिक सुरिया हे मंगल, इसे तो मेरा नाम भी मालूम है यह और भी बहुत कुछ जानता है चलो चलो, यहां से चलो सबसे पहले माया मैं तुम्हें मंगल के यह पुरुष एस्ट्रो गुरू से मिलाने ले जा रहा हूँ विश्व के सबसे ज्यानी और सबसे लंबी उमर वाले इंसान पूरे एक सो अस्ती साल यह जो सारा स्पेस टेशन देख रही हो ना यह इन्ही के निग्रानी में बना है इन्होंने बीसमें शतादिक अलबर्ट आइंस्टाइन की थेरी इसको लेकर गहरे अंतरिक्ष की खोड शुरू की सौ साल पहले इन्होंने ही हमारे इस मंगल ज्हावनी की कलपना की थी और आज भी अगर हमें किसी सला मशुरा के जुरूत पड़ती है अपने इस अंतरिक्ष के बारे में तो हम और दूसरे ग्रहों के लोग इन्ही के पास जाते हैं हाई एस्ट्रो प्रणाम एस्ट्रो गुरू यह माया आयो जेल की नई जेलर प्रणाम सुन्दर अती सुन्दर इस सुन्दरी को तो हमारे वातावरण में सदियों पहले आशाना चाहिए था सदियों पहले तब तुम्हें पैदा भी नहीं हुई थी तो क्या हुआ इस दुनिया में नहीं किसी और दुनिया में सही किसी और आयाम में तो हम मिल ही सकते थे जहां समय विपरीद दिशा में बहता हूँ असमभग समभग करने में लगे हैं मुद्द से हमारे ये एस्ट्रोगु फिजिक्स और फिलोसोफी को मिलाने की कोशिश में लगे है जोतिश को विज्ञान का दरजा देना चाहते हैं ये आव इश्वास के मनगढंत स्वर्ग में रहते हैं लोग इश्वर की अनंतता में भी कोई अरण नहीं ठून पाते हैं अपने अज्ञान के घमंड में समझ बैचते हैं कि इश्वर हमारा जीवन पासे फेक कर चलाता है मानना ही नहीं चाहते कि वहां भी एक अभिरचना है एक व्यवस्था है विश्वास नहीं होता आओ मेरे साथ यहां अपना हाथ रखो यह सब तो किसी डेटा बैंक पर मिल सकता है तो ध्यान पर सुनो तुमारी एक जुड़वा बहन है जिसे कोई अंजान बीमारी होई थी वो बीमारी तो ठीक हो गई लेकिन तुमारी बहन को एक ऐसी हालत में छोड़ गई जिसका इलाज मुश्किल है उसे कभी-कभी दौरे पढ़ते हैं अपराधी मनोव रुस्थी के दौरे और इसलिए तुमने जीव शास्तर पढ़ने के बजाए अपराध शास्तर और मनोव इज्ञान की पढ़ाई पढ़ी ताकि तुम उस बीमारी को समझ सको उसका रहत सुलजा सको और सुलदी तुम कुछ लोगों के साथ एक खतरनाक अभ्यान पढ़ जाओगी और तुम्हारा जीवन सदा के लिए बदल जाएगा ये सब आपको कैसे पता चला बहुत आसान है अनिश्चित दिखने वाले प्रमांड में भी अर्थ निहित है ए आश्टो देखो यहाँ पे कुछ गरबढ़ है ये उलकाएं अपना रास्ता बदल रही है लक्षण अच्छे नहीं है कोई अनजान शक्ती उलकाओं की दिशा आयो की तरफ मोड़ रही है एस्टो गुरू आप क्यों बेकार में से डड़ा रहे हैं आयो पूरी तरफ सुरक्षत है ये है आयो तुम्हारी मंजल सुर्य मंडल का सबसे सुरक्षत जेल मालूम है माया सारे सुर्य मंडल में प्रिश्वी के अलावा यही एक ग्रेफ जिसके जंदा ज्वालम होगी जो कंदक पर तेजाव उगनते तरच फिर तो नर्ट यहीं कही होगा अगर सारे तारा मंडल के सब से खतमनाक दरिनों को कैतर के रखना हो तो नर्ट जैसे ही कोई जग ठूरनी पड़ेगी ना माया यहां की सुरक्षा मानो एक चक्र व्यू है हमारे यहां पात सुरक्षा चक्र है सबसे पहले है यह खौलते लावा पर से गुजरती हुई सुरांग जो खत्रे का अंदेशा होते ही हट जाती है इसके दूसरे छोर पर है डामंड गेट जो कि हीरो का बड़ा है हम विश्व का सबसे सफ़ताद है यह समय चक्र माया इसमें समय को रोक दिया गया है जो भी यहां से गुजरेगा वो समय में जम जाएगा और यह है लेजर जार इसे जो भी पार करने के कोशिश करेगा चलके राप हो जाएगा और यह है हमारा आखरी चक्र एस्ट्रो शील्ड एनरजी वैक्यू यह उर्जा रहित घेरा है जहां कैदी कैद है और अब पेशे ब्रह्मांड के सबसे खतरनाग बारा मुझरिम वैसे अपने आप में यह सब महान वेज्ञानिक है लेकिन इन्होंने अपने संशुधन से ऐसी ऐसी महान शक्तियां आसिल की हैं कि अगर चाहें तो सारे ब्रह्मांड में आतंक फैला सकते हैं यहें दुर्गती महान जीव शास्त्री पराजीवों की बेजोड जानकारा यह किसी भी जीव के विकास करम को पलट सकती है पारे जीव सर्दी से जम के मर गए यह बहुरूपी और्फ मॉर्फो यह शैतान अपना रूप अपना आकार अलग छपकते ही बदल सकता है अगर दुश्मन को पैचानी नपाओ तूसे लड़ोगे कैसे यह च्छलासुप ज्छल और भ्रम का जादूगर यह तुम्हे चाहे जो भी दिखा सकता है जो भी चाहे मैसूस करा सकता है यह पारस इसने अणों के रहस को पा लिया है यह किसी भी धातों को किसी भी दूसरे धातों में बदल सकता है फिर तो किसी भी धातों से यह परमानों विस्पोर्ट करा सकता है ये है वेनम, हर तरह की जहर और किटानों की जानकार ये चाहे तो सारे वादावरन को जहरीला बना सकती है जानलेवा बिमारियां पहला सकती है ये है विकाल, इस पर काल का कोई जोर नहीं भूट से लेके भविश्य तक, जब चाहे, जहां चाहे, सफर कर सकता है ये है काइनेट। इसने मन की शक्ति को इस हद तक सिद्ध किया है कि अपने मनोबल से किसी भी चीज को बिना चुए हिला सकता है जला के राख कर सकता है ये है सुर्ष अमराठ सॉनिक अपनी संगीत से किसी के भी होश उना सकता है ध्वनी तरंगों से दबाही मचा सकता है ये है कंप्यूटर विश्व के किसी भी कंप्यूटर के साथ सीधा संपर्थ कर सकता है उसमें छीभी जानकारी पढ़ सकता है और चाहे तो उसे बदल भी सकता है देजांग इसने ब्रह्मान में बहती प्रकाश के किरणों को केंद्रित करने की टेकनीक ढूंड निकाली है प्रकाश को इतना तीवरी कर सकता है कि चाहे तो क्रहो के तापमान को बदल के रखते है ये है मोहिनी अपने सम्मोहन की शक्ति से ये किसी को भी मोहित करके अपने वश में कर सकती है अपना गुलाम मला के मनमानी करवा सकती है माया, माया, क्या सूच रही हो? समझ में नहीं आता, जिनके पास इतनी शक्ति हो, वो विनाज क्यों जाहेंगे? और सूच की डर लगता है, कि अगर ये लोग छूट गए, तो क्या होगा? जिन्दा मत करो माया, ये जेल तोड़ना नाममकिन है चलो, सेंटरल कंड्रोल रूम की तरफ चलते हैं, वहां से भी तुम इनकी होलोग्राम्स पढ़ सकती हो ये उपक्रह 24 गंटे सेटलेर्स की निग्रानी में है, प्रित्वी और मंगल से सीधा संपर्क है चाखा, उस्टा क्या हुआ तुम्हें, अपा देखतो मुझा का कुछ अजीर से हरकत कर रहा है उलका पात का खत्रा, उलका पात का खत्रा, ये कैसा हो, सर, उलकाओं का एक जुन अप्पी दिशा बतल रहा है, लगता है सिधा आयो की तरफ बढ़ रहा है वी रहा है बढ़ फ्लापसा सिधार सिधात का पात्रा उंप State संप्पी का वे रहा है फवड़ घब ए लॉकर आप्टन इन वी जॉड़ ए लॉड़ ए लॉड़ अब दो